असलाम नेकम कुकिंग जंक्शन चैनल पर आप साबको खुश्यान देद आज हम बना रहे हैं ब्रैट के किलाब जामन वह भी बहुत असान तरीक है तो चले इसे बनाना हम शुरू करते हैं यह देखें यह हमने बनाना यह हमने इसको कटिंग करना शुरू कर दिया यह इसके जो साइट के कनारे हैं यह हम इसको आइसता रिमूव कर देंगे और यह जो इसके कनारे हैं इसके ब्रेड क्रम्स बन जाते हैं तो वह भी किसी चीज में इस्तमाल हो जाते हैं तो इसलिए हम अब हम इसको चाहिए तो आप ब्लेंडर में डाल के भी ब्लेंड कर सकते हैं तो हम हाथों की मदद से इसको मसर रहें इसको अच्छी तरीके से मसर लेते हैं और यह जो हमने एक मग दूद रखा हुए इसको अपने इसके दूरत के मताबिक आपने डूब बनाते जाएंगे चले यह देखे हमने अपनी ब्रेड जो है उनको मसल ली गया है हातों से तो अब हम इसमें अपनी जरूरत के हिसाब से थोड़ थोड़ा से दूद शामल करेंगे जितनी हमें इसके जरूरत है ज्यादा भी नी शामल हो जाना चाहिए ताकि यह बिल्कुल ही लिक्विड जो है ना बन जाए चले हैं अब हम इसमें एक एक करके अपनी बोन्स जो भूप बना लेंगे ग्लाव्जामन की तो यह मैंने हाथों को बिल्कुल आईल से ग्रीज कर लिया तो अब इसको एकए करके बनाना स्टार्ट करते हैं कि देखें बॉल हमारी बिल्कुल लड़ी है इसी तरह हम ऐसा ऐसा एक एक करके अपने बॉल्स बना लेंगे चलिए अब हम अपना शीरा दियार कर लेते हैं इसमें लाराम राम राहिम यह हम इसमें एक कप जिननी है तो डेड़ कप हम इसमें पाने डार लेंगे अब यह हमने डेड़ कप पानी शामल कर लिया और एक कप अपनी चीनी को शामल करें और इसे अच्छी तरह के से मिक्स कर लेंगे तो दीन इसमें जोटी यह ले लेंगे और इसको ऐसे काटके ऐसे साबत्री डाल देंगे अंदर से खोलके ने इसको अच्छी तरह के साथ साथ यह लाते जाएंगे और जो गलाब जामन की चाशनी है इसको हमने गड़ा नहीं करना इसको हमने पतला यह बनाना आ तो पतला ही बनाना है यह हमने 12 बारा पीज लिए थे च्छोटी ब्रड छो बारा पीज लिसे सीज़ा में उसके के तिर्फटी बारा पीज़ा पतल्य है इसको पतला हिर कारा इसका बदा ने ही रीकाने हmäß उसको फेड में आपके पास विन्हीकर है तो आप बस बाल सकते हैं तो अगर लीमू है तो लीमू के एक दो ड्रॉप आप डाल लें क्यूंकि यह जो चाशनी हमारी है यह फिर जमेग ही नहीं यह ऐसे बुर्बरी सी नहीं होगी यह चीज़े हम डालें के वज़ा से तो हम इसमें शामल कर लेते हैं लेमन के अपने लेमन के दो तीन ड्रॉप बलके हमने चार पंट राप अपने लेमन के इसमें शामल कर लें ताकि हमारी जो चाशनी है वो ऐसी बुर्बरी सी नहीं हो बस वो बिल्कुल एकदम सही रहे तो इस टेज़ पर आकर इसमें आप रूप के वड़ा जो है वो भी शामल कर लेते हैं तो मेरे पास वह अविले रहे और जिसे हम ठाली कर लेंगे ताक हम यह एक रूंने के तब-खत रख लेंगे जो कर लेंगे आय उसमें अपना शामल कर लेंगे यह हम शामल करें आश्ता है चले यह देखिए हमारी जो बॉबल्स हमने अपनी जितनी भी बॉल्स है वह सारी इसमें शामल कर लिए हैं अब हमारी जो इसमें बॉबल्स है वह बना शुरू हो गई है तो इस स्टेज पर हम अपनी पहले हमने आच को स्लो ही रखा हुआ था तो अपने तेज कर लेना है तो ताके जो हमारे बॉल्स है उन सब एक ही जैसा कलर चड़े चलिए देखें हमारी जो बॉल्स है यह बन गी है लाग जामन की तो अब हम इसे अपने शीरे में ट्रांसफर कर लेंगे तो इसमें अपनी जो बॉल्स है मारे रेडी हो चुकी है और हमने इसे अपने शीरे में डाल दिया है तो इसमें तक यह दस मिट तक डला रहेगा दस मिट तक हम इसका वेट करेंगे उसके बाद हम अपनी सब्विंद प्रेट में से आपको नकाल के दिखाते हैं चलिए हमने गुलाब जामन अपनी सब्विंद प्रेट में डाली है अब DOC करतें के छीड़े को डाल देंगे के छले हमघे की जब बहुत ही मज़ेदार प्र ग्राइदि आए अगर में ब्हाइता है इDING दिखाते हैं कितने नरम कितने जूसी तures टकाए हैं इसे नर्म यह देखिए माशाला से अगर आज की हमारी जो रेस्पी अगर आपको पसांदा है तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत बूलें मत बूलें और साथ लगे बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करना मत बूलें अल्ला हाफीज